नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मिस्टर एसपी क्लास पर। दोस्तों, इस वीडियो में CET exam group D की भर्ती, उनका विभाग चेंज करने से संबंधित और क्लर्क भर्ती के बारे में और हरियाणा पुलिस में आने वाली बड़ी भर्ती के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर पहली खबर ले लेते हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी के इन बाईस हजार नौ सौ पदों के लिए शुरू करेगा भर्ती प्रक्रिया। तो देख सकते हैं भर्ती के लिए CET योग्यता है, जनरल को 50 प्रतिशत, रिजर्व कैटेगरी को 40 प्रतिशत अंक लेने पड़ेंगे। तो आज के न्यूज़पेपर में यहां पर आया हुआ है कि ग्रुप डी के पदों की जानकारी अभी आयोग को भेजी नहीं है। ठीक है, तो अभी तक ग्रुप डी के पदों की जानकारी नहीं भेजी गई है। यहां पर देख सकते हैं जो भर्ती हो चुके हैं कैंडिडेट ग्रुप डी के, ग्रुप डी के कर्मचारियों के विभाग बदलने के लिए मौका देने की तैयारी में सरकार। तो यहां पर उनको मौका मिलेगा, अपने विभाग को चेंज कर सकते हैं अगर कोई करना चाहे तो। यहां पर ले लीजिए अगली खबर, क्लर्क के चार हजार आठ सौ अठावन पदों की दस्तावेजों की जांच में बीस हजार पांच सौ अस्सी में से यहां पर बताया गया है कि ग्यारह हजार तेरह पहुंचे, नौ सीटर भी पकड़े जा चुके हैं अभी तक। तो यहां पर बड़े लेवल पर दोस्तों जो है HSSC कार्रवाई कर रहा है। जल्द ही आप लोगों को CET का एग्जाम भी होता हुआ मिलेगा। हालांकि अगस्त की जो है डेट अभी तक बोली गई है कि अगस्त में संभव है हो जाएगा, ठीक है, लेकिन जो पद आने हैं उनके संबंधित जो विज्ञापन जारी करने हैं वो सारी की सारी प्रक्रिया अभी उस पर काम चल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं चेयरमैन साहब बता रहे हैं विज्ञापन जारी करने से पहले राज्य चुनाव आयोग से पूछा है। तो राज्य चुनाव आयोग से भी पूछ लिया इन्होंने लेटर भेजकर कि भी किस तरह से की विज्ञप्ति जारी की जाए या नहीं की जाए या फिर इसकी परमिशन दी जाए। यहाँ पर बताया गया है कि देख लीजिए पानीपत भास्कर में ग्रुप सी व डी के लिए अगस्त में आठ शिफ्टों में होगी CET, दस लाख युवा कर चुके हैं रजिस्ट्रेशन। तो दस लाख युवा रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। इधर अनुबंध पर निगम के जरिए रखे कर्मियों का जॉब रोल भी तय कर दिया गया है। तो इसके बारे में भी अगली खबर में बात करेंगे। यहां पर बताया गया कि हरियाणा में एक साल से भर्ती के विज्ञापन नहीं आए हैं, अब बम्पर भर्ती की तैयारी चल रही है। देख सकते हैं यहाँ पर। और पुलिस जो हरियाणा पुलिस में दोस्तों डायल एक सौ बारह में पंद्रह सौ चालकों और दो हजार एसपीओ की भर्ती की जाएगी। ये बात मीटिंग में कल डिसाइड की गई है। कल यहाँ पर जो मीटिंग ली गई थी मुख्यमंत्री साहब के जो है अंडर में, ठीक है। तो यहाँ पर आने वाले समय में बड़ी भर्ती देखने को मिलेगी। इसका क्या क्राइटेरिया रहेगा वो भी देखने में आएगा। यहाँ पर बताया गया कि सेवा से चौरानवे पॉइंट आठ आठ प्रतिशत लोग संतुष्ट हैं, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर इसका जो क्राइटेरिया बढ़ाया जा रहा है। हो सकता है इसमें कुछ रिटायर्ड कर्मचारी भी लिए जाएं। देखते हैं क्या कुछ रहेगा आगे चलकर, थोड़ा सा और ज़्यादा साफ इसमें हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी आज की भर्तियों से संबंधित एजुकेशन से रिलेटेड खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड भर्तियों से संबंधित खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.